नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका Next9news में। इस रिपोर्ट में बात कर रही हूँ ashok gehlot को लेकर। लगातार सभी को मालूम है कि राजस्थान का मुद्दा भी किस तरीके से राष्ट्र में ग-, यहाँ पर गरमाया हुआ है। साफ तौर पे देखा जा रहा है कि ashok gehlot यहाँ पर लगातार sachin pilot पर तंज कसते नजर आते हैं, लेकिन अब कुछ ऐसा क-, यहाँ पर कहते नजर आया है जो sachin pilot पे नहीं, यहाँ पर बीजेपी सरकार पे उन्होंने तंज कसा और ये क्यों कसा गया उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी दूंगी। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले बता दूं कि साफ तौर पर ashok gehlot ने जनसभा की एक इंटरव्यू दिया जिसमें साफ तौर पे वो ये कहते नजर आए कि घर में मनमुटाव तो चलता रहता है और बीजेपी सरकार से आग्रह करता हूं कि पहले अपने घर में देखें, उसके बाद दूसरों के घर में जाके इस तरीके की बात यहाँ पर कहते नजर आए। जब उनसे सवाल किया गया कि sachin pilot को लेकर आप इतना ज्यादा तंज क्यों कसते हैं, क्यों सवाल खड़े कर देते हैं, तो ashok gehlot कहते हैं यहाँ पर कि घर का मनमुटाव है और ये सब चलता रहता है, लेकिन इसको सुर्खियां बनाना और इसको इस तरीके से उछाल देना ये मीडिया का काम होता है। वहीं पर उन्होंने बीजेपी सरकार को लेकर कहा कि बीजेपी कहीं ना कहीं घबराई हुई है और यहाँ पर सेंधमारी करने की पूरी तैयारी में लगी हुई है। दोनों बात यहाँ पर कह दी ashok gehlot ने, क्योंकि अगर देखा जाए तो अगले साल राजस्थान के चुनाव भी है और उससे पहले यहाँ पर कोई बड़ा खेल खेल सकती है बीजेपी, इस तरीके की बात ashok gehlot करते नजर आए। लेकिन अगर देखा जाए तो अभी 4 दिसंबर, आज 3 दिसंबर हो चुके हैं, 4 दिसंबर को राहुल गांधी अपनी भारत जोड़ो यात्रा लेकर राजस्थान में आएंगे और यहाँ पर जयराम रमेश उनके साथ होंगे, यहाँ पर केसी वेणुगोपाल होंगे। केसी वेणुगोपाल 29 तारीख को भी पहुंचे थे और उन्होंने यहाँ पर ashok gehlot और sachin pilot दोनों के हाथ पकड़ के ऊपर करते हुए नजर आए थे, यानी कि एकता का सबूत देते नजर आए थे। और इसको लेकर बीजेपी सरकार ये कहती है कि सिर्फ और सिर्फ ये दिखावा है, जैसे ही दिखावा कम होगा और खत्म होने के आसार होंगे, एक बार फिर से ashok gehlot यहाँ पर sachin pilot को गद्दार कहते नजर आएंगे, क्योंकि उन्होंने जब गद्दार कहा था तो इसको बीजेपी ने भी काफी ज्यादा कोट किया था और काफी ज्यादा यहाँ पर बवाल मचता हुआ भी नजर आया था। लेकिन यहाँ पर कहीं ना कहीं माफी मांगते हुए भी नजर आए, क्योंकि कल भी ये जानकारी सामने आई थी कि जो भी गुर्जर समाज है उनको सारी सुविधाएं दी जाएगी और यहाँ पर गुर्जर समाज ashok gehlot को माफ करते नजर आया था। तो अब आपकी क्या राय है कि क्या सच में जैसे ही राहुल, राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा राजस्थान में आकर खत्म हो जाएगी तो क्या उसके बाद एक बार फिर ashok gehlot के सुर बदलते नजर आएंगे या फिर नहीं? अपनी राय जरूर दीजिएगा और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए नेक्स्ट नाइन।